दोपलर एफेक्ट इन लाइट यिनी परिकास में दोपलर परवाव परिकास शरो तथा प्रकसथा की सापिक्स गति के करण प्रकस की आवरती अथवा त्रैंग दैर्दे में प्रिक्सित आभासी परिवर्तन को प्रकास में डोप्लर प्रभाव कहते हैं प्रकास के डोप्लर प्रभाव से तारू अथ्वा गलेक्सिज की गती का अनुमान लगा जा सकता है यहीं कोई तारा पर्त्वी परिस्तित प्रिक्सक से दूर जा रहा हो अथ्वा प्रेक्सक के उरा रहा हो तो इसके प्रकास के स्पेक्ट्र में रेखा है स्पेक्ट्रम के दिरक तरंग दैर दे अथ्वा लगू तरंग दैर दे यानि कि लाल भाग अथ्वा बैंगनी भाग के और विस्तापित हो जाएंगे इस गटना से तारे का वेग ज्यात क्या जा सकता है, यदि तारे के स्पेक्ट्रम के दीरक तरंग दैरदे या राहा है, विस्तापी जिनके लिए डौक्तलर विस्तापन का हमापन किया गया है, सभी में रेड़ सिट पाया गया है इसे सपस्ट है कि सभी आकासंगाई परत्वीशे दूर जा रही है यह तरती सपस्ट करता है कि विश्व का परसार हो रहा है means expansion of the universe हो रहा है इस परकार यदि हम कालकरम में पीछे गोर देखें तो तमाम आकास गंगाई आज के अपक से आपस में पास पास थी तद अलगबग 15 अरब वर्स पूर जिसको बिग बेंग के अनुसार 13.8 वर्स बिलियन वर्स पूर समुझ ब्रमाट के सभी आकास गंगाई या उन सभी आकास क्रूगों का पदार्थ एक बिंदू पर केंदरित था जिसे विग्यानिक विलेक्षनता का बिंदू या दा पोइंट ओप सिंगुलेरेटी दा पोइंट ओप सिंगुलेरेटी कहते हैं जिसके विस्पोर्ट से ब्रमाट के उत्पत्ती हुई इसी विस्पोर्ट को बिग बैंग कहा जाता है